अंजीर खाओ ते बिमारियां पजाओ जी हाँ अंजीर देविच बहुत सारे ऐसे पोशक तातने जो कई तरह दी बिमारियां तो छुटकारा सानू दिलास आदे किड़ी-कडी बिमारियां तो छुटकारा मिले गाये थे आज मैं इस वीडियो विच तो अनू दसन जा रही है थे नाद इनाद दसुंगी अंजीर खान दा सही तरीका तांके तुसी तरीके नाद अंजीर खा के आपने बॉडी नो अपने शरीर नो सहित मंद रख सको बिमारियां तो दूर हो सको देखो अंजीर दी जह तुसी गल कादे ना इसे बहुत चंगी मात्राविच विटामिन B, विटामिन सी सानु मिल जाना है नादी नाल कैल्शियम, फॉस्फोरस, पोटाशियम, तेरो ही फाइदे इस तो मिलन जारे ने, आयरें तो अच्छी मात्रा विच मिल जाना है, तो मैं हमेशा ही इना खुदर्ती चीज़ां दी गल कार दी है, जिना तो सानु बहुत सारे मिनरल्स और विटामिन्स मिल देने, तांकि असी सप्लिमेंट्स वाल ना देखके, बोर जड़ी बजार देविच मल्टी विटामिस गोलियां मिल दी है, कैपसूल मिल देखके, नो इस तरह के नाल बदिया बना लिए, कि सारे मिनरल्स और विटामिस सानु सारी डाइट मिल जानते हैं, उना विच्छों आपा अंजीर दिगाल का रहे हैं, ता देखो, अंजीर तो सानु फाइबर भी अच्छी मात्रा देविच मल जानता है, और इथे सब्तों जादा बैनिफिट देने, जिनानों डाइजेशन उलाएके कोई प्राइबलम चाल देहां ना, कब जडी प्राइबलम जिनानों रहें दिगाल दिगाल देहां, ता ज़रूर उन्जीर खाने चाहिएं, क्योंकि फाइबर चड़ा है, साढ़े, जड़ी गट हेल्थ दिली है, पसकल में पसमेत खते हैं तो कट्रोल करेमागे नहीं है when the आइरन आइरन अच्छी मात्रा वीच है जिना नो भी अनीमिया दी प्रॉब्लम चाल रही है ना उना ली ये बहुत जादा फाइदेमेंद रह साग दिया देखो खून दी कमी होड़ा आपने आप देवीच बहुत वड़ा चिंता दा विशा इसनों बहुत नॉर्मली नहीं लेना चाहिएदा सो अगर तुक्सी रेगुलर स्वेरे खाली पेट पिजी होई अंजीर खालें देओ ना ताइसे नाल देखो किन्ने सारे पोश्यक्तात मिल देया कून दी कमी ता अनों नहीं हुंदी है किसे नों हाई बीपीदी प्रॉब्लम में ओ भी थे ठीक होड़ा आइरन देखो जदो कून्डी कमी हो जान दी है ता साधे जड़े ओर गन्स ने उनना ताक सही तरीके नाल जो है ऑक्सीजन नहीं पहुंच पान दी औक साधे वर्किंग जो हो जाएगी साधे अंदर ले और बिमार होने शुरू हो जान देने इसलही बहुत ही जरूरी है कि असी अपनी डाइट विच जहीं चीजानों शामिल का लिए सो आयरंद में गल किती हुना पर एक खास डाल अंजीर में जूड़ी का लिए क्योंकि अंजीर जिना ने भी खा दिया सम्मू पता है कि स्वार दे विच बहुत जादा मिठी हुं दी है तब मैं हुन गल उस्तों बें आपको ठाल नहीं पर लिए बॉक्त बास कोली बाइबिच अबडने स्टा ऑभर्सने वीच पानी भी जाएवे ना क्योंकि आपसे बाइबिच अलाद सै मिट गल कर रहा है ए साली ना स्वाल ने कमें बीच एविछां में काल लाओल अर आले कम पानी क्यों विटामिन्स नहीं यानि करने ञें सब्सक्रमारीर असे इसमें डियल। पानी चो काट के डाइबेटीज वाले में बार बार इसाली कह रही हैं कि तुसी अंजीर तो फायदे लेंदी था आते आपने सेहत दा नुकसान ना करें पाने विच पर अंतो बात जदो तुसी खाने ये अंजीर ता पानी सूट देना है और अर तुसी अंजीर खा लेनी है तो तो आनो जो है, calcium iron, potassium में चीजां अच्छी मातरा विच तो आनो ज़रूर इस तो मिलनवाल है, fiber तो अच्छी मातरा विच मिलनवाल है, क्योंकि sugar ने लेए, fiber भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहन दें, तांकि किते भी जो है, वना था blood sugar level जो है, एक दम increase ना होवे, सो अगो मैं गल करने लगी हैं कैल्शियम दी सानू अंजीर तो कैल्शियम ते फॉस्फोरस भी अच्छी मात्रा विच मिल रहे हैं और दोवे चीजा दोवे ही मिनरल जो है साड़ी बोन्स दी हैल्थ ले साड़ी हडिया नो मस्बूत करने ली बहुत ही जादा जरूरी ने ते कर दिया बजाए इसे कैसी कोई सप्लीमेंट कैल्शियम दा खा रहे हैं सानू सप्लीमेंट्स बगारा दे उपर बिल्कुल भी जादा फोकस नहीं करना चाहिए ज्यादा तो जादा तुसी अपनी डाइट नो सही करो तक आनू सारी चीजां डेली दी रिक्वार्मेंट फिर तो मैं खीच गल जरूर करना चाहिए कि जड़े हल्दी परसन ने वह इजा पानी जरूर पीलेंट तांके तो अनू जड़े वाटर सॉलिबल विटामिन जी में बार बार गल का रही हैं विटामिन वी कॉंप्लेक्स है विच कही तरह दे विटामिन बी तो अनू मिल ज चाहांगी जिना उनू पीरिट्स नो लेके कोई प्रॉब्लम चाल रही है ना ओ भी अंजीर अगर रेगुलर स्वेरे खाली पेट तुसी खानने हो तो अड़ी ओप्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी एक होर प्रॉब्लम अजकल सारा नो बहुत जादा रहन दी है ओ की है ओ जी स्वेरे उठ देया चुस्ती फिल नहीं हुंदी शरी सुस्त सुस्त रहन दया कोई कम करन नो जी नहीं कारदा ते ए तुसी अगर स्वेरे अंजीर खान दी आदत पालोगे ना तो अनू अच्छी मात्रा विच जो है कार्बोहाइड्रेट्स जना जद मिलनगे अच्छी ना लो खान तो बाद अंजीर तो अनू बहुत जादा फर्क कुद में मिलन वाल है पहला वी इस उपर मैं एक वीडियो बढाई सी पाई सी और मैं कहीं अनू कुछ ऐसे के तुसी जरूर दसो तुसी अंजीर खा रहे हो ता अनू की फाइदा मिले और कहीं आदे कमेंट्स आए इमेल्स में आई है कि अंजीर खानी शुरू किती सानों बहुत जादा फाइदा मिले या कई और पहला तो ही अंजीर खा रहे सी उन्हां सब्दह ही कहना है कि जदो तो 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 चुस्त फील कर देया पहला ने चाहिए शरीर बड़ा सुस्त जा रहना था सी तो तु जदी शुरुआ तुसी वरिया करोगे तो पूरे देन सारे कम वरिया होंदे ही जान देने सो जरूर कमेंट करके आज भी मैं कहूंगी सारा नो कमेंट करके जरूर दसना इस ने आपनी यह आदत अपनाई होई है स्वेरे तुसी पिजी ओई अंजीर खान देयो यह केड़े सोच रहे ने किसी जरूर जो है इसको खाना शुरू करांगे तेरो फाइदे अंजीर तो तुसी लैस आगदे हो साठे को कई इस तो आदे ड्राइफ्रूट्स नट्स और सीट्स ने जो तेरो ही विटामिन्स और मिंडरल जनाल परे होए ने सही मात्रा विच अगर तुसी नौर्मल परसन जो है तुसी 1 अंजीर अगर वड़े साइसे विच आंदी है तो उसी सिर्फ एक अंजीर आथ में पेहोँ अगर चोटे साइस एंजीर आ तो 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 उसी 2 अंजीरा रात में पानी दे विच पेहोँगे ही खाओ तब बहुत अच्छा रहेगा उस दनाल की और इत्यान जरूर रखड़ा है कि तुसी बहुत जादा मात्रा दे विचे नहीं खाणी है जिनने भी nuts and seeds उन्देने इनना नो limited मात्रा भी छी खाया जाए ताहीं जाड़े शुरी इननो फाइदा मिलदा है अगर जादा खालोगे ता पेट खराब हो सकदा है पेट दर्द हो सागदा है या कोई हो सागदी है तो जरूर इना गलना दा त्यान रखो reproductive system दे लई भी यानि जनन प्रकिरिया देर विच वी मदद करदा है जिनना नों भी कोई problem चाल रही हो वे reproductive system लेके ता उना लई भी अंजीर बहुत चंगी रैन वाली है I hope ता अनुआजी वीडिया ल जानकारी कठी कार के लेके आंदी रवागी फिलहार पेज नों हले तक फॉलो नहीं किता है ता फटाफट फॉलो कार दो YouTube चानल हेल्थ एडवाइस विधर जोत कौनों सब्सक्राइब नहीं किता है ता फटाफट सब्सक्राइब भी कार देओ मिलागे जल्दी ही सेहत ना दोड़ी होल खास जानकारी देनार फिलहार लिद्यो जी जाज़त सश्रीकार